नमस्कार दोस्तों, भगवान आपसे का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आपसे को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपकी जो क्वेरी है उसका पहले आंसर देने के बाद ओवरऑल पाम रीडिंग पर आएंगे। तो यहाँ सबसे पहला क्वेरी यही है कि जॉब के रिगार्डिंग कहीं ना कहीं ट्रबल आता हुआ बार बार दिखाई पड़ रहा है। तो यहाँ पर अगर आपकी लाइफ लाइन के ऊपर देखें तो यहाँ पर सबसे पहली जो राहु रेखा अवेलेबल हो रही है, अगर उसकी एज काउंटिंग करेंगे तो ये तकरीबन thirty four and thirty three and thirty four के मिड में ही ये रेखा अवेलेबल हो रही है। यानी सबसे पहला जो स्ट्रगल आपको करियर के रिगार्डिंग या अपने लाइफ में सक्सेस के रिगार्डिंग, ओवरऑल लाइवलीहुड के रिगार्डिंग या कंफर्टेबिलिटी के रिगार्डिंग भी जो स्ट्रगल आना शुरू हुआ वो तकरीबन थर्टी फोर के एज से प्रारंभ हो गया। इसके जस्ट बाद में देखेंगे तो आपको प्रोग्रेस भी दिखाई पड़ रहा है। इस एज को देखें तो ये नॉर्मली थर्टी फाइव का उम्र है। फिर एक अनदर थर्टी सिक्स के लाइन में भी स्ट्रेस लाइन काट की गई है जो अगेन अभी रिसेंटली ही आपको किसी प्रकार के अनदर स्ट्रगल में लेकर के जा रही है। और जब भी ऐसे कोई फॉर्मेशन बनते जिसमें प्रोग्रेस लाइन हो, फिर कोई अनदर लाइन आए, फिर अगेन प्रोग्रेस लाइन हो, तो ये कोर्ट केसेस में एट्टी परसेंट अबव केसेस में फंसा देता है। और फिर जब उसके अलावा शुक्र की तरफ से भी रेखा है तो इतना लाइफ में चीज़ों के प्रति डिस्टर्ब हो जाते हैं, काम के प्रति डिस्टर्ब हो जाते हैं कि फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग भी कहीं ना कहीं शिकायत आने लगती है कि आप ध्यान नहीं दे पा रहे या फिर उनके रिगार्डिंग भी, फैमिली के रिगार्डिंग भी स्ट्रेस या अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी आ जाता है। हालांकि कोई फैमिली के रिगार्डिंग स्ट्रेस नहीं रहने वाला है क्योंकि सपोर्टिव लाइन की अवेलेबिलिटी अगर ये नहीं होती तो डेफिनेटली फैमिली के रिगार्डिंग भी आपको प्रेशर किसी न किसी प्रकार का आ जाता, लेकिन ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। और दूसरी बात यह है कि अभी ये सिलसिला और थोड़ा लंबा चल सकता है क्योंकि थर्टी एट के भी एज के आसपास तक में आपके यही राहु की रेखा अवेलेबल है। लास्ट जो प्रोग्रेस लाइन निकली है वो निकली है थर्टी एट एंड नाइन के मिड में, और फिर उसके बाद आपकी जो इसी के जस्ट पैरेलल में आपकी लाइफ लाइन में चेंजेस हुआ है तो मोस्ट प्रोबेबली ये कहीं ना कहीं जन्म स्थान से दूर लेकर के जाएगा, नहीं तो करियर के रिगार्डिंग प्रमोशन, ग्रोथ या माइनर चेंजेस डेफिनेटली होने वाला रहेगा। और इसी पीरियड में आपका जो भी अगर इन केस अगर केस चल रहा है तो वो भी आपका जो है डेफिनेटली ख़त्म हो जाने वाला रहेगा। और आपका दूसरा तीसरा प्रश्न यही था कि जॉब आगे कैसा चलेगा और जॉब के रिगार्डिंग केस हुआ है तो उसका उपाय, तो उसका उपाय यहाँ पर आपको शिव जी की आराधना के अंतर्गत ही मिलने वाला है क्योंकि आपका सूर्य भी यहाँ पर तकरीबन ठीक है। सूर्य अगर डिस्टर्ब होते तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न निकल के आता, लेकिन सूर्य आपके ठीक है तो ये ऑब्वियसली सक्सेस देंगे आपको। जस्ट क्योंकि राहु का इन्वॉल्वमेंट आता है तो इस शिव जी की आराधना से ही यहाँ पर जो है सुधार जीवन में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है और आपको इसका रेमेडी भी सजेस्ट व्हाट्सएप पर कर दिया जाएगा। जहाँ तक बात करें फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग, तो उसके रिगार्डिंग कोई भी ऐसी दिक्कत या परेशानी नहीं है क्योंकि सपोर्टिव लाइन है। तो इस कंडीशन पे तो इनफैक्ट आपको और ज़्यादा सपोर्ट आपकी फैमिली की तरफ से, बाहरी दुनिया लोगों की तरफ से मिल पाएगा। डिवाइन हेल्प इसे कहते हैं, जिसके कारण जब ये अवेलेबल होती है तो उस पीरियड में किसी न किसी का सपोर्ट अवेलेबल होता है जिससे तमाम तरह के स्ट्रगल स्ट्रेसेस ख़त्म होते हैं। तो ये रेखा की अवेलेबिलिटी आ गई थी थर्टी टू के आज एज के आसपास में, और ये रेखा की अवेलेबिलिटी थर्टी नाइन फोर्टी के एज तक में जो है मिनिमम यहाँ पर रहने वाली है। तो इसलिए बिल्कुल बेफिक्र रहिए।
इवन अगर आप चाह रहे हैं अपने लाइफ में अपने फैमिली को आगे बढ़ाना तो उसमें भी आपको सक्सेस डेफिनेटली मिल सकता है, क्योंकि ऐसी जब प्रोग्रेस लाइन निकलती है तो सिर्फ करियर ही नहीं, अगर लाइवलीहुड के रिगार्डिंग या फिर कोई डिज़ायर या एम्बिशन के रिगार्डिंग भी काम करते हैं तो उसमें भी सफलता मिलता है। जैसे बेबी बॉय के विषय में अगर बात करें या फिर बिजनेस के विषय में बात करें या हाउस लेने के विषय में बात करें, तो इन सब चीज़ों के प्रति भी अगर आपकी प्लानिंग है तो डेफिनेटली उसको एग्जीक्यूट करना चाहिए, क्योंकि इन सब चीज़ों में आपको विजय प्राप्त हो जाएगी। इन सबको सेल्फ मेड लक लाइन कहते हैं। तो खुद के द्वारा लिए गए निर्णय, प्रयास या किए गए पराक्रम, मेहनत से निश्चित रूप से शुभ परिणाम आ ही जाता है, इसलिए चिंता वाली बात इस कंडीशन में नहीं है। यहाँ पर आपका जो प्रश्न है वो बिजनेस के रिगार्डिंग भी है, तो बिजनेस के लिए इसलिए सजेस्ट किया जा रहा है क्योंकि आपकी मरकरी लाइन भी अवेलेबल है, और मरकरी लाइन जब भी अवेलेबल होती है तो ये बिजनेस बिजनेस लक को इंडिकेट करने लगता है, और इस कंडीशन में किसी भी प्रकार के किए गए व्यापार से लाभ अच्छा मिलता है। अब जैसे कि आपकी लक लाइन लाइफ लाइन से निकल रही है, तो आपको यही सजेस्ट किया जाएगा कि जो भी काम जिसमें आपको इंटरेस्ट हो, जिसमें आप हार्ड वर्क और प्रॉपर जो है अपना कंसिस्टेंसी बना करके रखें, यानी अच्छा खासा इंटरेस्ट जिस काम में आपका हो, उन सबसे लाभ मिलेगा। इंपोर्ट एक्सपोर्ट या फॉरेन लैंड के रिगार्डिंग या जन्म स्थान से दूर भी अगर कोई व्यापार हो, उससे भी आपको बहुत अत्यंत यहाँ पर लाभ देखने को मिलेगा। आपके हथेली में मरकरी की स्थिति भी बहुत बढ़िया जा रही है, तो मरकरी ट्रेडिंग का काम होता है, शेयर मार्केट का इस कंडीशन में काम होता है, तो इन सब चीज़ों से भी आपको लाभ के आसार अच्छे, क्योंकि इन सब रेखाओं के अतिरिक्त यहाँ पर ट्रायंगल का फॉर्मेशन भी बनता दिखाई पड़ रहा है। और जब भी माइंड और लाइफ लाइन को मरकरी लाइन कवर कर लेती है तो पैसा बहुत अच्छा व्यापार के थ्रू बना पाने में सक्षम देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर आते हैं आपके ओवरऑल पाम के एनालिसिस के ऊपर। तो इसमें भी सबसे पहले देखेंगे कि आपका जो आखिरी प्रश्न था कि संतान पक्ष कैसा रहेगा, तो जुपिटर माउंट पर जब भी हाड़ी रेखा अवेलेबल होती है तो संतान से बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है, बच्चे बहुत ज़्यादा संस्कारी या लायक देखने को मिलते हैं, इसलिए उन, उनके रिगार्डिंग आपको इतना चिंतन मनन करने की आवश्यकता नहीं है। फिंगर के लेंथ पाम के कंपेरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को थोड़े जल्दबाजी और हड़बड़ी किस्म के नेचर को दर्शाता है। इस कंडीशन में इंस्टेंट डिसीजन लेना या अपने थॉट्स के ऊपर बहुत जल्दी काम करने लगना, जिस बात से इंस्पायर्ड, मोटिवेटेड या इन्फ्लुएंस हुए हैं, कुछ समय के अंतराल में वो काम करके दिखाना, सब बेसिक नेचर में होता है। वहीं देखेंगे तो यहाँ पर आपको जो पाम का साइज़ है वो रेक्टेंगुलर शेप में, और इस कंडीशन में यह lords of dream desire ambition represent करता है। तो इसे कहते हैं फायर हैंड, और फायर हैंड एक्चुअली इम्पेशेंट और बहुत ज़्यादा इमोशनल टाइप के नेचर को इंडिकेट करने लगती है, और इस कंडीशन में बहुत जल्दी किसी भी काम से ऊब जाते हैं, क्योंकि हर काम में वैरायटी यहाँ पसंद आता है। तो अगर लगातार परिवर्तन हो रहा है, कुछ ना कुछ अपग्रेडेशन काम में हो रहा है, तो आपको सब काम में जो है मन भी अच्छा लगेगा, प्रगति भी आपकी अच्छी देखने को मिलेगी। किसी प्रकार का लाइफ में रिस्ट्रिक्शन एक प्रकार से अलाउ ही नहीं होने देते हैं, किसी भी प्रकार से अप-, अपने आप को बांधे रखना किसी के अंडर में कंफर्टेबली इस कारण से काम नहीं कर पाते हैं। फिंगर के बीच में इंडिपेंडेंट जब इस प्रकार से गैप मेंटेन हो तो इससे अधिक खर्चीलेपन की निशानी के रूप में भी देखा जाता है, क्योंकि खर्चों पर नियंत्रण बहुत कम इस कंडीशन में देखने को मिलने लगता है। और आप सुन सबके लिए अंततः करेंगे अपने मन की, और लिटिल फिंगर की लेंथ तकरीबन थर्ड फिंगर के फर्स्ट पोर तक पहुंचा है, तो इस कंडीशन में कम्युनिकेशन स्किल या मार्केटिंग स्किल, वर्क मैनेजमेंट अच्छा रहेगा।
जो भी काम आप अपने हाथ पे लेंगे अपने ओर से हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स डाल उस काम को परफेक्टली डन कर पाएंगे और बिजनेस सेंस, लक या सेंस ऑफ ह्यूमर इस कंडीशन में ठीक देखने को मिलता है। थर्ड एंड फर्स्ट फिंगर की लेंथ में देखा जाए तो दोनों की लेंथ तकरीबन सेम है, जो एक रिसर्चिंग नेचर को दर्शाता है। इस कंडीशन में कुछ ना कुछ वर्क करना, अपने आप को बिजी रखे रहना या कहीं ना कहीं किसी ना किसी काम में इन्वॉल्व रखना और हर बात के जड़ तक जाने की जो है प्रवृत्ति यहाँ पर ये देखने को मिलती है। और सीधे खड़ी रेखाओं की श्रृंखला मित्रतापूर्वक स्वभाव को दर्शाती है। लंबे मधुर रिश्ते और मजबूत रिश्ते बना पाने में और रिश्ते अच्छे से निभा पाने में भी सक्षम देखने को मिलते हैं। फिंगर के जो यहाँ पर आपके नोट्स हैं वो डेवलप क्लियर कट नहीं है, जो कंफ्यूजिंग माइंडसेट की निशानी होता है और इस कंडीशन में डिसीजंस प्रॉपरली ले नहीं पाते हैं, किसी न किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डिसीजन लेने में। फेलेंजेस डेवलप ठीक है, इंटरनल मार्क्स की स्थिति ठीक है, स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता ठीक रहेगा और थंब का साइज यहाँ पर आपका कुल मिलाकर के सशक्त है, जिसके कारण थोड़ा सा जिद्दी किस्म की प्रवृत्ति देता है और पीछे को और हल्का सा बैंड हो रहा है जो लविंग, केयरिंग या क्रिएटिव एटीट्यूड मेंटेलिटी को बिल्ड करता है। यव का चिन्ह घर का सुख बहुत अच्छा दे देता है, आलिशान घर बन पाता है या खुद के दम पर अच्छा घर बना पाने के योग निर्मित हो जाते हैं। तमाम तरह के धर्म ग्रंथ या रहस्य विद्याओं के प्रति रुचि इस प्रकार का फॉर्मेशन बढ़ा देता है। इसे गुरु वाले भी कहते हैं और यहाँ पर आपका यव का चिन्ह भी है। तो इस कंडीशन में अध्यात्म के माध्यम से जीवन में संतुष्टि, खुशहाली, प्रगति और एक प्रकार से समृद्धि, ये सब देखने को आपको मिलेगा। अभी डायरेक्ट बात करें जुपिटर माउंट के रिगार्डिंग तो आते हैं वापस क्लोजअप पे आपके। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आपके जुपिटर माउंट के ऊपर प्रोग्रेस लाइन माइंड लाइन से ही निकला हुआ है, जिसके कारण बहुत एम्बिशियस नेचर है और इसी कारण से आप कभी अपने थिंकिंग, डिजायर या ड्रीम से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं। हाई थिंकिंग अप्रोच होने के कारण ही तमाम तरह के प्रेशराइज सिचुएशंस को भी ईजिली हैंडल टेकल कर पाते हैं और जुनूनियत बहुत अच्छा होता है। इसीलिए एक बार जो चीज़ ठानते हैं निश्चित रूप से उसको कर दिखा पाने की योग्यता आपके अंदर रहेगी। आड़ी रेखा बहुत ज़्यादा ही दयालु किस्म के व्यक्तित्व को दर्शाता है। आगे से लेकर के दूसरों की मदद करना, करुणा दया अपने अंदर रखना, मातृभक्ति यानी माता पिता के भी अच्छे सेवक होना और यही संस्कार आपके बच्चों में भी आएगा, जिसके कारण बच्चों से लाभ अच्छा मिल पाएगा। जितना ज़्यादा दान धर्म या पूजा पाठ करते उतना ज़्यादा जीवन में पीसफुलनेस, हैप्पीनेस या जुपिटर अच्छा होते चले जाते। जुपिटर ज्ञान के कारक है तो नॉलेज का सही यूटिलाइजेशन होने लगता है। मैरिड लाइफ स्टेबल या फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग सेटिस्फेक्शन आने लगता है और करियर के रिगार्डिंग उन्नति, प्रगति या खुशहाली भी प्राप्त होती है, यानी पद प्रतिष्ठा बढ़ता है। तो जुपिटर पे कहीं से कहीं तक दिक्कत है नहीं, तो इसलिए चिंता वाली बात यहाँ पर कुछ भी नहीं है। सैटर्न माउंट के ऊपर देखेंगे तो यहाँ पर आपकी जो हार्ट लाइन है वो डायरेक्टली यहाँ पर पहुँचते हुए दिखाई नहीं पड़ रही है, थोड़ा सा ये ब्रेक ले रही है हार्ट लाइन पे। तो इस कंडीशन में आप जो भावुकता के अंतर्गत निर्णय लेंगे उन सब कामों से आपको हमेशा नुकसान रहेगा। इमोशनल रिएक्शन, इमोशनल डिसीजन या सेंटिमेंटल यहाँ पर थिंकिंग से आपको बहुत ज़्यादा दूर रहना चाहिए, क्योंकि आपकी भाग्य रेखा की स्थिति जो इम्प्रूव होना शुरू हुई है, अगर उसका एज यहाँ पर काउंट करेंगे तो ये अप्रोक्सीमेटली निकलेगा थर्टी वन एंड टू, यानी इस उम्र से आपके जीवन में भाग्य का सहयोग मिलना प्राप्त हुआ। एकाएक यहाँ पर जो है थर्टी थ्री फोर के एज से स्ट्रगल जो है डेफिनेटली देखने को मिल रहा है, क्योंकि एक हल्की सी राहु रेखा काट के जा रही है। लेकिन इसके जस्ट बाद में देखेंगे तो वापस से थर्टी सिक्स के बाद से धीरे धीरे स्थिति वापस ठीक हो रही है और अभी और स्थिति अच्छी होना बाकी है। चालीस की उम्र से तो और ज़्यादा प्रगति है, क्योंकि डबल भाग्य रेखा डबल सोर्स ऑफ अर्निंग देती है, लेकिन ये रेखा सेटिस्फेक्शन नहीं दे पाती क्योंकि सैटर्न तक नहीं पहुंच पा रही है। सैटर्न की जो सेपरेट ये एक लाइन है, ये क्या करती है कि अपॉर्चुनिटी देती है, ट्रस्टवर्दी टाइप के पर्सनैलिटी को इंडिकेट करती है, बहुत ज़्यादा न्यायप्रिय किस्म का व्यक्तित्व हो जाता है और अपने या किसी और के साथ बुरा होते नहीं देख पाते या झूठ फरेब दिखावटीपन से दूर देखने को मिलते हैं। तो ये रेखा कभी धन धान्य से संपन्नता में कमी नहीं देती, लेकिन सेटिस्फेक्शन तो यही रेखा देती है। इसीलिए आपको कोशिश करना चाहिए कि इमोशनल डिसीजन लेने से, रिएक्शन करने से या इमीडिएट एक्शन लेने से आपको बचना चाहिए। दूसरी बात, जब ऊपर से नीचे की तरफ ऐसी रेखाएं आने लगती है तो इसे विद्या रेखा कहते हैं। दूसरों को गाइड, एडवाइस, सजेशंस अच्छे से दे पाने में सक्षम देखने को मिलते हैं। और बीच में जब सैटर्न या जुपिटर, माफ़ करें, सैटर्न या सन के मिड में जब ये एरिया डेवलप्ड होता है या फिर इस प्रकार का साइन डेवलप्ड होता है जिसे लूप ऑफ सीरियसनेस कहते हैं, तो इस कंडीशन में आप जैसे जातक में थोड़ा सीरियसनेस आ जाता है, रहते रहते भीड़ से अलग रहना, एकांत प्रिय किस्म का नेचर होना, और उस कारण से क्या होता है कि कई मरतबा अपॉर्चुनिटी को प्रॉपरली ग्रैब भी नहीं कर पाते। कोशिश करना चाहिए कि इस कंडीशन में मेडिटेशन रेगुलर बेस करें या ओम का उच्चारण करें। आपके हथेली में वी सिंबल के साइंस बहुत अच्छे यहाँ पर क्रिएट होते दिखाई पड़ने लग रहे हैं, और जब वी सिंबल के ऐसे साइंस यहाँ पर क्रिएट होने लगते हैं तो इस कंडीशन में wealth, name, respect, power, authority और गुडविल, ये सभी चीज़ें इंक्रीज होने लगता है। और ध्यान रहे ये सब चीज़ बढ़ेगा लेकिन खर्चे भी बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे। एक से ज़्यादा माध्यमों से आपके हाथ से पैसा जाएगा या फिर बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपके ऊपर फैमिली का या किसी दूसरे सारे कामों का आएगा। लेकिन ये वी सिंबल साइन एश्योर करते हैं कि जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होगी और, और ज़्यादा वेल्थ बढ़ेगा। तो इस कंडीशन का नियम होता है अधिक खर्च अधिक आय, इसलिए खर्चों पर बहुत नियंत्रण करने की ज़रूरत नहीं है, इन्वेस्टमेंट करते रहना ज़्यादा आपके लिए ठीक रहेगा। सूर्य के ऊपर देखेंगे तो हृदय रेखा के जस्ट ऊपर से सनलाइन निकली हुई है, तो खुद के दम पर नेम रिस्पेक्ट अर्जित करना, काम के प्रति बहुत ज़्यादा पंचुअल या डेडिकेटेड होना, और जब वी सिंबल का साइन इस प्रकार से नीचे होता है तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग माइंडसेट ये इसलिए दे देता है क्योंकि बार बार अपने काम में परिवर्तन करने की चेष्टा होती है या किसी नई अपॉर्चुनिटी की तलाश में होते हैं। इस कंडीशन में हमेशा सोचते रहते हैं कि काश उस, उस काम में होता तो ज़्यादा मुनाफा हो सकता था, या इस काम में होना था तो अभी बहुत बेटर कंडीशन हो जाती।
या किसी दूसरे काम में होना चाहिए। इस प्रकार के जो थॉट्स चलते हैं ये इसलिए चलते हैं क्योंकि एक से ज़्यादा स्किल हाथ में होता है और ऐसा लगता है कि अंडररेटेड वो जो है वर्क कर रहे हैं या ज़्यादा ग्रोथ नहीं मिल पा रहा है। तो इसके लिए ये जो सोचना है आपका ये बिल्कुल गलत है, या फिर अपने काम के रिगार्डिंग जो किसी भी कारणवश अनसेटिस्फेक्शन, इनसिक्योरिटी आ रही है उस विषय पर भी ध्यान देना बहुत गलत है। आप इस कंडीशन में सिर्फ एक काम ये कर सकते हैं कि अपने स्किल्स को बहुत डेवलप कर सकते हैं, क्योंकि आपका माइंड लाइन डिक्लाइन है तो आपके अंदर गॉड गिफ्ट है कि आपके अंदर इमेजिनेशन बहुत स्ट्रांग है। इमेजिनेशन जिसका स्ट्रांग होता है ऐसे ज़्यादा रिसर्च में बहुत अच्छा काम कर जाते हैं। तो इस कंडीशन में अगर आप अपने काम को बहुत अधिक प्राथमिकता देते हैं तो डेफिनेटली बहुत अधिक सुधार आने लगेगा। या आप चाहें तो डेफिनेटली बिजनेस में एंटर कर सकते हैं, क्योंकि बिजनेस लग तो ऑब्वियस अवेलेबल है, तो साइड बिजनेस आप कर सकते हैं। लेकिन जैसा भी स्ट्रगल चल रहा है तो अभी तो कोई किसी प्रकार का इनिशिएटिव लेने से पहले दस बार आपको सोचना चाहिए कि आप कंसिस्टेंट कर पाएंगे या नहीं, या फिर एक प्रकार से मैनेज हो पाएगा नहीं। तो बहुत छोटे लेवल पे, इनिशियली बहुत लो लेवल पे आपको अगर हो सके तो बिजनेस में एंटर कर लेना चाहिए, कोई आपको बहुत बड़ा फिर उससे नुकसान नहीं रहेगा। और जो इंडिपेंडेंट we symbol sign बन रहा है ये इसका काम ही रहेगा कि लाइफ में जो बड़े लोग हैं, बड़े लोगों का तात्पर्य hastrekha में होता है, जो लोग पावर पोजीशन या अथॉरिटी में हैं, जिनके समाज में वैल्यू बहुत है, उन सभी से इस, इस प्रकार का we symbol का साइन कनेक्शन देने लग जाता है। तो ध्यान रहे, जितना हो सके अपने कॉन्टैक्ट को और ज़्यादा बढ़ाइएगा। कॉन्टैक्ट के रिगार्डिंग कोई कमी मत करिएगा, क्योंकि आपको अभी और आगे चल के भी कॉन्टैक्ट ही बहुत बड़े लेवल के काम आएंगे। मरकरी माउंट के ऊपर एक से अत्यधिक रेखा बहुत मीठी बोली, आकर्षित व्यक्तित्व या मल्टीपल लैंग्वेजेस का नॉलेज देता है या अट्रैक्टिव नेचर पर्सनैलिटी भी देता है। लोगों को बांधे रखने की सक्षमता, अपने बातों से प्रेरित, प्रभावित, आकर्षित करने की सक्षमता, कैलकुलेशन जैसी चीज़ों में माहिर होना या फिर अकाउंटेंसी के प्रति भी इंटरेस्ट, नॉलेज अच्छा होना, लैंग्वेज के ऊपर पकड़ होना, सिंपैथेटिकल नेचर होना, ये सब कॉम्बिनेशन ये मरकरी दे रहे हैं। और दो यूनियन लाइन है तो दो बार गहरा अटैचमेंट रिलेशन के रिगार्डिंग यहाँ पर ही दर्शाता है। और हृदय रेखा की स्थिति में देखा जाए तो आपकी हार्ट लाइन एक जुपिटर से कंजंक्ट है जो pure emotional nature, sentimental personality को डिनोट कर रही है। और एक शाखा यहाँ पर जस्ट माइंड लाइन से मर्ज हुई, आपका बचपन बहुत ज़्यादा ख़राब रहा है, क्योंकि इस प्रकार की जब हार्ट लाइन के कनेक्शन आती है तो बचपन की यादें भूले भुलाए ना भूले या फिर बहुत नकारात्मक यादें होती हैं बचपन के रिगार्डिंग। बचपन में इतना कुछ देख लिया होता है कि आगे कुछ देखना बाकी नहीं होता, इसीलिए थोड़ा सा आप कहीं ना कहीं कॉन्शियस बचपन के इवेंट्स के द्वारा ही कहीं ना कहीं होते दिखाई पड़ रहे हैं। फिर यहाँ पर देखेंगे तो आपके बायफोर्का का साइन की अवेलेबिलिटी है, तो इस कंडीशन में जुपिटर से जब कंजंक्ट होता है इस प्रकार का साइन तो प्योर वर्कोहोलिक नेचर हो जाता है, जिसके तहत खाली बैठना फिर पसंद नहीं करते।
यहाँ पर माइंड लाइन पर मंगल का प्रभाव उम्र 21-22 के आसपास में आया तो उस समय आप एग्रेसिव ज़्यादा थे, या सर पे चोट लगना या फिर जीवन में एकाएक बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेना या एक प्रकार से कॉन्फिडेंस बढ़ना, ये सब कॉम्बिनेशन एक ही साथ आपके जीवन में 22 के आसपास में आए थे। फिर प्रगति यहाँ पर आपके जीवन में थोड़ी बहुत देखने को मिलने लगी 25-26 की उम्र के आसपास से। फिर मानसिक तनाव की स्थिति एकाएक आ गई तकरीबन 34-35 की उम्र के आसपास से, और फिर एक और यहाँ पर आ गई अभी करेंट यानी 36-37 के एज के आसपास में। आगे चल कर के एक और आ सकती है, उस समय आपका उम्र रह सकता है 41 एंड 42, लेकिन कोई बहुत मेजर ट्रबल प्रॉब्लम नहीं रहेगा। उसके पीछे रीज़न ये है कि जब भी रेखा काट करके जाती है जिसके ऊपर से लक लाइन निकल लेता है या फिर मरकरी लाइन निकलता है, तो वो जो स्ट्रगल लाइफ में होता है वो लाइफ को सुधारने या और ज़्यादा लाइफ में प्रगति करने के लिए आता है। इसलिए इस कंडीशन में थोड़ा सा काम के रिगार्डिंग ही रिस्ट्रिक्शंस या ट्रबल आएगा, लेकिन ये किसी प्रकार के बैरियर जो मेंटल लेवल का रहेगा उसको आपको ख़त्म कर देगा। 41 का ये इवेंट है। फिर उसका माइंड लाइन सीधे डिक्लाइन है, कुछ ना कुछ सोचते विचारते रहना, खुद के कल्पनाओं में रहना, डे ड्रीमिंग टाइप का नेचर होना, क्रिएटिव एटीट्यूड मेंटेलिटी हो जाना और बहुत जल्दी नर्वसनेस आना। नर्वसनेस बिलोंग करता है कि अगर आप नेगेटिव थिंकिंग या ओवर थिंकिंग करें तब होगा, अदरवाइज़ अगर आप अपने काम में ध्यान दे रहे हो तो इन्वेंशन कर लेना, रिसर्च कर लेना या शॉर्टकट सप्लाई कर लेना, लूप होल्स किसी भी काम का या बात का ढूंढ लेना, ये सब कॉम्बिनेशन ये माइंड लाइन आपको देगी। जितने भी बड़े क्रिएटर्स होते हैं या जो लोग लेखन कार्य में इन्वॉल्व होते हैं, कवि होते हैं या जिनका प्रकाशन आता है, उन सबके हथेली में भी माइंड लाइन का फॉर्मेशन यही तकरीबन होता है। तो लिखने से भी क्या रहेगा कि इंटरनल पीस, हैप्पीनेस और मेंटल स्टेबिलिटी आपका मेंटेन रहेगा। इसलिए लिखने की आदत इस कंडीशन में, पढ़ने की आदत या कोई ना कोई अपना पैशन हॉबी फॉलो करने की आदत को मेंटेन करना चाहिए, कोई दिक्कत फिर नहीं आता है। और लाइफ लाइन के ऊपर देखेंगे तो ये जो चेंजेस आ रहा है तो मोस्ट प्रोबेबली आपका जो इवेंट होने वाला है 39 और 41 के मिड में, इस पीरियड में आप कहीं ना कहीं रेसिडेंशियल चेंजेस करने वाले रहेंगे। आपका जन्म स्थान से दूर या फिर कहीं ना कहीं अनदर प्लेस पर जाने के चांसेस या घर लेने के चांसेस क्रिएट होते दिखाई पड़ रहे हैं। बहुत स्ट्रॉन्ग ये साइन है। और middle of the palm finally आपकी लक लाइन नहीं है, तो करियर और फैमिली दोनों को एक समान मेंटेन करके आप चलने वाले देखने को मिल रहे हैं। इंटरनल मार्स की स्थिति सामान्य है, बाहरी मंगल विकसित ठीक है तो शारीरिक गठन, बल, ऊर्जा या मानसिक बल ठीक रहता है। बाहरी मंगल की यही आड़ी रेखाएं कोर्ट कचहरी के मामलों में लेकर के चल जाती है, लेकिन यहाँ देखेंगे तो बहुत आपको छोटी छोटी श्रृंखलाएं देखने को मिलेगी जो ऊपर की तरफ उठ रही हैं। तो यही वो रेखाएं जो शत्रुहंता योग का निर्माण कर देती है और इस कंडीशन में तमाम तरह के एनिमीज, कोर्ट केस, लोन, डेप्ट या फिर किसी प्रकार का रोग, इन सब चीज़ों में विजय प्राप्त करने के योग यह निर्मित कर देता है। ये साइन बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं है, पर हल्का फुल्का भी अवेलेबिलिटी होना और सूर्य का स्ट्रॉन्ग होना सक्सेस दिला देता है, इसलिए चिंता वाली बात नहीं है। शुक्र के ऊपर आड़ी रेखा फैमिली और खासकर मैरिड लाइफ के रिगार्डिंग या मटेरियलिस्टिक, यहाँ पर आपके प्लेजर के रिगार्डिंग अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी और ट्रबल को इंडिकेट करता दिखाई पड़ रहा है। इस कंडीशन के दो ही ऑप्शन है। पहला तो आप के सामने जो व्यक्ति है उसको वो जैसे हैं वैसे ही एक्सेप्ट कर लें, ताकि ज़्यादा एक्सपेक्टेशन ना रहे और फिर किसी भी प्रकार के यहाँ पर एक प्रकार से अनसेटिस्फेक्शन या अनस्टेबिलिटी के रिगार्डिंग दिक्कत परेशानी ना हो। अदरवाइज़ अपने कुल देवी या किसी भी प्रकार की देवी की आराधना करने से आपका जो मैरिड लाइफ है उसका सुख बढ़ता है, प्लेजर की फुलफिलमेंट होती है, या फिर स्टेबिलिटी डेफिनेटली बढ़ती है, या फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग जो भी स्ट्रगल या स्ट्रेस है ओवरकम हो जाता है। तो ये दो ऑप्शन है। अदरवाइज़ ये सारी रेखाएँ तो मैरिड लाइफ को डिस्टर्ब करने ही आती हैं या फिर एक प्रकार से फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग स्ट्रगल ये देती हैं। शुक्र आपका ओवरऑल डेवलप्ड अच्छा जो अच्छा रहन सहन या सुख सुविधा समृद्धि जीवन में देगा, लेकिन इतनी आड़ी रेखा उन सब सुख सुविधाओं का लाभ ही होने नहीं देती है। इतना स्ट्रगल घर में ही चल रहा होता है, तो इसीलिए इसका ये जो है आप उपाय करके इसको स्टेबल कर सकते हैं। लाइफ लाइन की स्थिति ठीक जा रही है, फिश सिंबल का साइन भी क्रिएट पड़ रहा है, तो इस कंडीशन में सडन गेन या प्रोग्रेस लाइफ में होने के चांसेस क्रिएट हो जाते हैं। और जो चंद्र की स्थिति है वो कुल मिलाकर के आपकी सामान्य है, ना अंदर दब रही है ना बाहर है, तो उसको इस कारण से आप मन को जो है अच्छा शांत रख सकते हैं, एकाग्रचित अपने काम के प्रति बहुत अच्छा रह सकते हैं और इस कंडीशन में सकारात्मक सोच रवैया रख करके जीवन में बहुत ज़्यादा प्रगति कर सकते हैं। और वहीं बात करेंगे लेफ्ट हैंड में, तो यहाँ पर भी देख सकते हैं कि माइंड लाइन पूर्णतः स्टेबल है, तो मेंटली आप बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी के हैं, नो डाउट। और लक लाइन मून से कनेक्टेड है, इसलिए मन का सुनकर अत्यधिक आप काम करते, लेकिन उसमें भी आपको सेटिस्फेक्शन ज़्यादा मिल नहीं पाता है, क्योंकि बाद में अपने लिए गए निर्णय या इमोशनली लिए गए डिसीजंस के कारण आप डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो इसलिए आप कोई भी काम प्रॉपर प्रो कॉन्स एनालिसिस या दूरदर्शिता रख करके करें तो उससे लाभ मिलेगा। और यहाँ पर सूर्य के ऊपर आपकी मल्टीपल we symbol का साइन है, तो यस, ये डबल सोर्स ऑफ अर्निंग और करियर के रिगार्डिंग ग्रोथ को बहुत स्ट्रांगली इंडिकेट करता दिखाई पड़ रहा है। और ये सब इंडिकेशन तकरीबन उम्र 40 के एज के आसपास तक आते आते आपको मिल जाएगा, यानी 40 के एज तक आते आते बहुत अच्छे वेल्दी या रईसी किस्म का जो है जीवन शैली आपका तकरीबन हो जाएगा। यह थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।